फ्रेंच और आर्ट इंफोर्मिशन के साथ रियल वीडियो लेका हों तो फ्रेंच देखिए जब हम लोग पासपूट के लिए उनलाइन एपलाई करते हैं तो उनलाइन एपलाई होने के बाद जब हम लोग पैमेंट कर देते हैं यानि जो नॉर्मिल के लिए आपको 1500 रूपी का पेमेंट रहता है तो पेमेंट करने के बाद हम लोग online appointment लेते हैं तो बहुत सरे इसे लोग होता है जो appointment ले लेता है लेकिन appointment लेने के बाद वो जो passport सेवा केंदर होता है उसमें जाके जो verification बगरा होता है वो कर नहीं पाता है मतलब जो appointment date लेता है उस date में attend नहीं कर पाता है तो इस टाइप का बहुत सरे लोग का problem होता है और जब appointment date को attend नहीं कर पाता है सोच लेता है कि मेरा जो appointment है चला गया फिर से मैं appointment ले नहीं पाऊंगा और जो मेरा 1500 रूपिस मेंने online पे कर दिया वो बरबात हो गया तो ऐसा नहीं है तो आप इस वीडियो को देखते रहे है अगर आप first time appointment ले लिया तो उसमें आपने attend नहीं कर पाया है क्योंकि बहुत सारे लोग comment करते रहे थे कि पैसा repent होता है या नहीं होता है तो सब कुस इस वीडियो में clear करेंगे तो चैनल पे अगर आप नहीं है तो चैनल को subscribe कर लिजे और bell icon को press कर लिजे था कि future में जो भी वीडियो upload कर उसका notification आपको मिलते रहे तो चलिए वीडियो क को login कर लेना है तो existing user login इस option में आपको click कर देना है तो मैंने click कर दिया तो click करने के बाद फिर इदर जो login ID ID को इदर type करके continue पर click कर देना है तो जब आप click करेंगे click करने के बाद आपको इस टाइफ से दीख जाएगा और इदर आपका जो password है password को put करके आप जो आप click करेंगे इस टाइफ से दीख जाएगा तो जो भी form का यानि application का आप appointment लेना चाहते हो तो इसको आप tick कर लिजे तो tick करने के बाद इसमें processing होगा फिर आपको इस टाइफ से दीख जाएगा और middle वाला option है payment and appointment इसमें आपको click करना है और जो first hour option है देखिए schedule appointment for application तो इस district level में PSK होता है तो आपका जो district है district को इदर से देख लिजे और देखके देखिए कि इसमें available है या नहीं अगर है तो आप नीचे आईए नीचे आने के बाद इदर आप देख सेखते हो एक option है application reference number उसके नीचे आपको select बोल के दीख जाए तो इसमें आपको click करना है और आ आप click करने के बाद आपकी staff से दीखेगा आपका details बगरा तो friends देखिए अगर आप select किया हुआ date में ही लेना चाहते हो appointment तो ले सकते हो अगर आप दूसरा date में लेना चाहते हो तो इदर से आप choose कर सकते हो कौन सा date में आप appointment लेना चाहते हो तो आप change भी कर सकते हो कोई problem नह staff से दीख जागा फिर आप देख सकते हो कि print application receive फिर इसमें क्लिक करके जो receipt है receipt को आपको print out कर लेना है और आपका जो register mobile number है उसमें भी एक message जाएगा उस message को भी आप जो सेवा कंदर होता है सेवा कंदर में जाके दिखा सकते हो और बीना receipt के भी आप आपका verification करवा सकते हो को problem नहीं है लेकिन अगर आप receipt लेकर जाएंगे तो सही रहता है कोई problem नहीं है तो इसको आप print कर लीजे तो print option में click करने के बाद step से दीख जाएगा print option में click करके आप print करवा लीजे को भी दिक्कत नहीं रहेगा first वाला जो form है इसी को ही कर लीजे और second वाला form को करने का कोई appointment लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो बिल्कुल आपको कोई भी tension लेने का ज़रूरत नहीं है और friends देखिए अगर आपका एक बार form आपने submit कर दिया और आपका online payment हो गया फिर आपका पैसा refund नहीं होगा आप बार बार appointment ले सकते हो अगर आपका कुछ भी problem होता है problem के बज़ करित नहीं